पच्छिम बंगाल के सरकारी स्कूलों में बहले की दुनना में दाखिला कहीं ज्यादा लिया गया था मगर स्कूल इसे पढ़ाने में नाकाम रही घटना है आलिपूर जिल्ला के काल्चिनी ब्लोक के राजाभात खवा जूनियर गलसाई स्कूल की जहां एक सो बालिकाएं प स्कूल चल रही थी विगत तीन सालों से इसकूल बंद होने के कारण विद्यार्थियों का भविश्या में प्रसंचिंग लग गया है गावाला बहुत खुशी था कि सबका घर का पास ही अपने बच्चे पढ़ेंगे माबाप का सामने रहेगा तो हर चीज को टेकल कर सकता है गाइट कर सकता है पर यहां पितना भी ड्रोप आउट बच्चे थे उसको हम लोग ढूंड के यहां पर उनका एड्मिशन करा दिये कोई 5 में हुआ, कोई 6 में, कोई 7, कोई 8 तकी था तो करीबन यहां 57 या 67 ऐसे कुछ छात्रों थी पढ़े ही बहुत अच्छा था दो एक्स टीचर थे ठाकूर्शर था और एक बेंगुली टीचर था साइंस का जो लोथावाडी हैमंडन का था पर आचना क्या हो पता नहीं एक शर तो एक्स टीचर था तो एक्स टीचर एक चला गया उसके बाद जो बंगला टीचर साइंस का ओ पढ़ा रहे थे कुछ दिन उसके बाद वह भी नहीं आये बंद हो गया इसकोल आप देख सकते हैं खंडर की तरह पढ़ा हुआ है सरकार का पैसा ऐसे वस्टेज हो गय जनब साइब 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 तो हम लोग के हाथ में है नहीं तो हम लोग जो करते हैं कि हम लोग उपर में जना देते हैं कि इस A-School में ये वेकेंसी है, ये कारण से बंद है, ये अलरड़ी हमारे एंड से या ब्लोक एंड से बोले या SI सहीब के एंड से अलरड़ी हम लोग बता चुके हैं, हमारे ब्लोक लेवल एंड में अभी इसका डारेक्ट सॉलूशन नहीं ह समस्य का समाधान कराने के लिए जल्द निदान कराने के लिए आवेदन करें स्रीमान पार्थो चटर जी, मिनिस्टर इंचार्ज, डिपार्टमेंट ओप स्कूल एडुकेशन, गवर्मेंट ओवेस्ट बेंगौल, नमबर है 9903 008888 नमबर में कोल कर आवेदन करें ताकि जल्द से जल्द पच्छिम बंगाल की खाली सिक्षकों में न्यूकती हो, टीचरों की जल्द से जल्द न्यूकती किया जाए और जो एडुकेशन सिस्टम हो वो दुरुस्त हो, मैं हरिहर नागबंसी पच्छिम बंगाल से इ जल्द से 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